हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अजय यादव और आप देख रहे हैं ENTERTAINMENT FOR YOU। आज की इस वीडियो में हम किसी फिल्म का बॉक्स ऑफिस कलेक्शन नहीं बताएंगे, बल्कि भोजपुरी एक्ट्रेस इनके Biography के बारे में बताएंगे। दोस्तों बने रहिए और देखते रहिए ENTERTAINMENT FOR YOU। Video पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। Akshara Singh Indian television actress है और मेनली फेमस है भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री और Bhojpuri movies के लिए। वो भोजपुरी इंडस्ट्री की एक बहुत ही खूबसूरत अदाकारा है, जिन्होंने भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू किया था भोजपुरी फिल्म सत्यमेव जयते के साथ और इस फिल्म में उनके अपोजिट में थे भोजपुरी के मेगा स्टार रवि किशन जी और ये फिल्म रिलीज हुई थी भोजपुरी बॉक्स ऑफिस पे 2013 को। इन्हें इंडियन टेलीविज़न पे भी काम करने का मौका मिला और, और इन्होंने हिंदी सीरियल में भी काम किया, जैसे काला टीका। इन्होंने अपना टैलेंट दिखाया बहुत ही फेमस शो सर्विस वाली बहू और इस टीवी सीरियल में इनकी एक्टिंग की काफ़ी अच्छी तारीफ हुई और इन्होंने काफ़ी अच्छी एक्टिंग भी की इस टीवी सीरियल में, जिसके बाद इन्होंने भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री का रुख कर लिया और अभी ये सिर्फ भोजपुरी फिल्में ही करती हैं और गाने गाती हैं। अब बात करते हैं भोजपुरी एक्टर लाइफ के बारे में। तो दोस्तों, अंजना सिंह का जन्म 30 अगस्त 1993 को पटना में हुआ था और इन्होंने शुरुआती शिक्षा एक प्राइवेट स्कूल से की। उसके बाद इन्होंने अपना ग्रेजुएशन यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई से किया। इनके पिता का नाम विपिन सिंह है और इनके माता का नाम नीलिमा सिंह है। विपिन सिंह भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में एक बहुत ही अच्छे एक्टर हैं और इनकी माँ नीलिमा सिंह थिएटर आर्टिस्ट हैं, जो कि भोजपुरी फिल्म में भी नज़र आती रहती हैं। फिल्मी बैकग्राउंड में होने के कारण इन्हें एक्टिंग में रुचि तो थी, लेकिन ये भोजपुरी फिल्म में आना नहीं चाहती थी। लेकिन विपिन सिंह और रवि किशन जी बहुत अच्छे दोस्त थे और उस समय 2013 में सत्यमेव जयते के लिए रवि किशन एक हीरोइन को तलाश कर रहे थे। तभी उनकी नज़र पड़ी akshara Singh पे और उन्होंने विपिन सिंह जी से बात की इनके पिता से और akshara Singh को यानी सत्यमेव जयते के लिए साइन किया और सत्यमेव जयते 2013 की सबसे बड़ी ब्लॉकबस्टर साबित हुई और akshara Singh जी रातों रात भोजपुरी स्टार बन गई। 16 साल की उम्र से ही इन्हें डांसिंग का बहुत शौक था और ये एक बहुत अच्छी डांसर भी हैं भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में और भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में कुछ आइटम सॉन्ग्स भी करते रहती हैं। जब akshara Singh ने सत्यमेव जयते में अपना डेब्यू किया और ये फिल्म रिलीज हुई और फिल्म ब्लॉकबस्टर हो गई तो इनकी एक्टिंग की काफ़ी तारीफ हुई और इसके बाद इन्हें बहुत से भोजपुरी फिल्म भी ऑफर होने लगे थे। सत्यमेव जयते के बाद इनकी एक और फिल्म रिलीज हुई थी 2013 में और उस फिल्म का नाम था बलमा बिहार वाला। बलमा बिहार वाला से akshara Singh को नेम मिला, फेम मिला और ये फिल्म भी 2013 की ब्लॉकबस्टर फिल्म में से एक थी। और इस फिल्म में उनके अपोजिट में थी, लीड रोल में थे खेसारी लाल यादव जी।
इसके बाद akshara Singh जी ने कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा और इन्होंने अपना पूरा रुख भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की तरफ कर लिया। akshara Singh भोजपुरी की क्वीन के नाम से भी फेमस हैं। उन्होंने बहुत सी भोजपुरी फिल्म में आइटम सॉन्ग्स किए हैं। akshara Singh जी ने कुछ टीवी सीरियल भी किए हैं, जैसे सर्विस वाली बहू, काला टीका जो कि जी टीवी पर आता था, करण जो कि सोनी टीवी पर आता था। और इसके बाद इन्होंने भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री का रुख टोटली कर लिया, जिसके बाद इन्होंने हिंदी फिल्म और या हिंदी टीवी में कभी काम नहीं किया। akshara Singh महुआ टीवी पे एक शो आता था जिला टॉप, उस शो को होस्ट भी कर चुकी हैं। ये कुछ फेमस फिल्म है। सबसे पहले उन्होंने डेब्यू किया था सत्यमेव जयते में। उसके बाद रवि किशन के साथ उनकी एक और फिल्म रिलीज हुई हमार देवदास फिल्म। उसके बाद उसके बाद फिल्म आई बलमा बिहार वाला, पुर के लक्ष्मण, बजरंग, एक बिहारी सौ पे भारी, कालिया, बिगोल और प्रतिघात जैसी बहुत ही बेहतरीन फिल्में, और जिन्होंने akshara Singh को बहुत ही कम समय में भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री की एक बहुत ही मशहूर अदाकारा बता दिया। और इन फिल्मों ने भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री को एक बहुत ही सुनहरा और बहुत ही अच्छा कलाकार दिया akshara Singh के नाम पे और पहुंचा दिया। akshara Singh की अगर फीस की बात करें तो akshara Singh जी, akshara Singh जी हर फिल्म के लिए सात से नौ लाख रुपए तक चार्ज करती हैं। दोस्तों, अगर आपको akshara Singh जी की Biography पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट भी ज़रूर लिखें। भी किसी फिल्म एक्ट्रेस और एक्ट्रेस की Biography जानने में इंटरेस्टेड हो तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं किसी और फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन या फिर जानकारी के साथ।